नमस्कार मैं हूँ दिव्यांशी और आप देख रहे हैं दिललन टॉप प्रतीशत से 2020 के पहले क्वाटर में 3.1 प्रतीशत की गिरावट भी आक्ट अफ गॉड है इसके बाद स्वामी ने वीडियो ट्वीट को रीट्वीट किया इसमें वित्मंत्री देश की अर्थवस्था और जीस्टी में आये अचानक नुकसान को आक्ट अफ गॉड कह रही है इस वीडियो में सीता रमन ने आने वाले समय में अर्थवस्था की विकास दर में भी कमी का अनुमान लगाया है 41 वे जीस्टी कांसिल की मीटिंग में वित्मंत्री निर्मला सीता रमन ने गुरुवार को कहा कोरोना वाइरस महमारी ने जीस्टी कलेक्शन पर काफी बुरा सर डाला है उन्होंने ये भी कहा कि देश की अर्थवस्था कोरोना वाइरस के रूप में सामने आए असाधारण Act of God का सामना कर रही है जिसकी वजह से इस साल अर्थवस्था के विकास की दर सिकुड सकती है जीस्टी कांसिल की मीटिंग के बाद सीता रमन ने बताया कि राज्ये के वित्सचीवों को एक नोट में सुझाव भेजने के लिए कहा गया है और इसके लिए उन्हें साथ दिनों का वक्त भी दिया गया है वित्सचीव ने कहा कि जीस्टी की कमी को पूरा करने के लिए जिन विकल्पों पर चर्चा की गई है वे केवल चालू वित्वर्ष के लिए हैं जीस्टी परिशल अगले साल अप्रेल में इस मुद्दे पर फिर से विचार करेगी वित्सचीव ने कहा कि मौजूदा वर्ष में कोविड उन्निस के कारण अर्थ्विवस्था की गती धीमी रही है जिसके कारण जीस्टी संग्रह कम रहा है इस से पहले सुषांत पर स्वामी ने किये थे ट्वीट्स सुब्रमण्यन स्वामी ने सुषांत की मौद का दुबई कनेक्शन बताया था सोमवार को स्वामी ने ट्वीट कर लिखा था जैसे एम्स के डॉक्टर्स को सुनन्दा पुशकर के पेट में असली जहर मिला था वैसा श्री देवी और सुशान्त के केस में नहीं हुआ सुशान्त ने मौत के दिन दुबई के ड्रग डीलर आयाश खान से मुलाकात की थी आखिर क्यों? आपके लिए एक खबर लिखी है हमारे साथी सुमित ने देखते रहे दिलल लंटॉप शुक्रिया झाल